स्वागत है आपका प्योर पॉलिटिक्स में और बात UP की। UP की बात इसलिए क्योंकि UP का अगले कुछ दिनों में फर्स्ट और सेकेंड फेज के चुनाव वहाँ पे होने वाले हैं वेस्टर्न UP में। लेकिन हम जो बात करेंगे UP चुनाव की, उसमें हम जो प्रेडिक्टेबल लाइंस पे, यानी कि अगर किसी चुनाव में वेव नहीं होता, कोई लहर नहीं होती, जैसा कि एक तरह से 2012 और 2017 के चुनाव में था, तो वैसी स्थिति में जो जातियाँ होती हैं वो अपने कास्ट आइडेंटिटी पे वोट करती हैं। अब ये तकरीबन साफ है कि मुसलमान जो है वो इस बार अपना वोट वोट जो है बेकार नहीं करेगा, वो समाजवादी पार्टी को वोट करेगा। जाट जो है, जाटों का एक बहुत बड़ा चंक जो है वो आरएलडी और समाजवादी पार्टी को वोट करेगा। लेकिन इन सब के बीच में जो अदर, जो नॉन डोमिनेंट कास्ट की ओबीसी जातियाँ हैं वो किधर जाएँगी, उनका मूड क्या है? और वो चूंकि पिछले चुनाव में 2017-2019 के चुनाव में बीजेपी को सत्ता तक पहुँचाने में उनकी एक बड़ी हिस्सेदारी, एक बड़ी भागीदारी थी। तो प्योर पॉलिटिक्स में बात उन जातियों की, यानी कि प्रजापति से लेकर सैनी और जो निषाद, ऐसी जो जातियाँ हैं उनका रुख क्या होने वाला है UP चुनाव में, या कम से कम जो शुरुआती एक तरह से जमीन पर जाने के बाद जो दिखता है वो क्या कहती है। तो प्योर पॉलिटिक्स में बात नॉन डोमिनेंट ओबीसी जातियों की। अगर UP की पॉलिटिक्स में देखें, अगर कास्ट कॉम्बिनेशन को देखें तो तकरीबन 35% ऐसी नॉन डोमिनेंट कास्ट की ओबीसी जातियाँ हैं जो कि पॉलिटिक्स को एक तरह से किसी के पक्ष में झुका सकती है, किसी के पक्ष में बिगाड़ सकती है। और चूंकि जब अखिलेश यादव का रिजीम था तो अखिलेश यादव के रिजीम में जो यादव वोट बैंक है, जो ओबीसी की सबसे डोमिनेंट कास्ट है, अगर आप ईस्टर्न UP की बात करें, वेस्टर्न UP में ओबीसी की जो डोमिनेंट कास्ट वो जाट है, ईस्टर्न UP में वो यादव है। तो इन दोनों के बीच में जो बाकी नॉन डोमिनेंट ओबीसी जातियां थी वो सब कहीं ना कहीं आ, उस तरह से मुखर नहीं थी। लेकिन बीजेपी ने जिस तरह से अपना रेनबो कोलिशन तैयार किया, जिस तरह से उन जातियों के नेताओं को प्रमुखता से उन्होंने जगह दी और उनके लोगों को प्रमुखता से उन्होंने मंत्रिमंडल में जगह दी, या फिर एक परसेप्शन क्रिएट किया कम से कम कि उन नॉन डोमिनेंट कास्ट की जो जातियाँ हैं, और चूंकि कई सालों से जो ओबीसी जो क्लास है उसमें जो डोमिनेंट कास्ट की जातियाँ हैं उनका प्रभुत्व रहा है हर तरह की नौकरी से लेकर तमाम रिजर्वेशन से लेकर अपॉइंटमेंट तक में, तो वैसी जो नॉन डोमिनेंट कास्ट की जातियाँ हैं जैसे सैनी हैं, प्रजापति हैं और इस तरह की जो जातियाँ हैं, तो ये सारी जातियाँ जो हैं वो कहीं ना कहीं अपने को उपेक्षित महसूस करती रहीं।
और इसीलिए उन्होंने एक तरह से गोलबंदी की 2017 और 2019 के इलेक्शन में बीजेपी के लिए। अब इसको समझते हैं कैसे। मसलन सहारनपुर इलाका है, सहारनपुर इलाका जो है वो एक तरह से दलित वोट बैंक के लिए मशहूर है। जिस तरह से आगरा दलितों की राजधानी कही जाती है, वैसे ही सहारनपुर इलाका में दलित और मुस्लिम जो कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बहुतायत है, यानी कि वो मेजॉरिटी में एक तरह से है। एक से डेढ़ लाख जो लोग हैं वो मुस्लिम हैं एक पर्टिकुलर कंस्टिट्यूंसी में, दलित पचास से नब्बे हज़ार दलित हैं। उदाहरण के तौर पे दो असेंबली कंस्टिट्यूंसी का हम को समझते हैं। मसलन की नकुड़ असेंबली कंस्टिट्यूंसी है, जहां की अभी थोड़े दिन पहले ही योगी कैबिनेट में जो मंत्री थे धर्म सिंह सैनी, उन्होंने इस्तीफा देकर समाजवादी पार्टी का दामन साथ लिया है। और चूंकि एक साथ कई सारे मंत्रियों ने इस्तीफा दिया तो एक काफ़ी बड़ा एक परसेप्शन बैटल शुरू हुआ कि क्या बीजेपी से ओबीसी जातियां जो है वो पार्टी के अंदर एक इंटरनल फाइटिंग चल रही है अपर कास्ट वर्सेस ओबीसी की, और इसलिए ओबीसी जातियों के बड़े नेता जो हैं वो छोड़कर समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं। उसमें धर्म सिंह सैनी भी थे, स्वामी प्रसाद मौर्य थे, दारा सिंह चौहान थे, ये सारे जो लोग हैं वो ईस्टर्न UP से ताल्लुकात रखते हैं, लेकिन सैनी जो हैं वो वेस्टर्न UP के सहारनपुर से हैं। अब नकुड़ सीट पर धर्म सिंह सैनी इस बार समाजवादी पार्टी से उम्मीदवार हैं। वहाँ तकरीबन एक लाख बीस हजार से ज़्यादा मुस्लिम आबादी है, वहाँ पर पचास हज़ार से ज़्यादा दलितों की आबादी है। लेकिन बाकी जो ओबीसी जातियां हैं जिसमें कि सैनिक खुद रिप्रेजेंट करते हैं जिस जाति को, उनकी संख्या भी तकरीबन तीस पैंतीस चालीस हजार के आसपास है। और बाकी उनके साथ में कश्यप और अलग-अलग जो जातियां हैं वो भी एक सजेबल चंक है, वहाँ पे साइजेबल चंक है उस नकुड़ कंस्टिट्यूंसी में। अब वहाँ पे कई सारे जो सैनी गांव हैं उन सब में जब हमने घूमे और वहाँ पे लोगों से बात की तो उसमें कई सारे लोग थे, उनका ये कहना था कि सिर्फ वो बिरादरी के बिरादरी के नाम पर वोट नहीं करेंगे धर्म सिंह सैनी को, क्योंकि उनका कहना था कि धर्म सिंह सैनी ने पाँच साल तक तो बीजेपी सरकार में मौज लिया और अब मुस्लिम वोट पाने के लिए उन्होंने समाजवादी पार्टी का दामन साथ लिया है, तो यानी कि सैनी वोट उस तरह से धर्म सिंह सैनी के साथ में नहीं है, सैनी वोट बीजेपी को मिलेगा। और बहुत सारे सैनी जो थे गांव के लोग, उन लोगों ने कहा वो बीजेपी को वोट करेंगे। उसी तरह से कश्यप जाति, कश्यप जाति के कई सारे गांव में हमने जब लोगों से मुलाकात की तो उन सब का कहना है कि वो एक तरह से उनके लिए लॉ एंड ऑर्डर जो है सबसे बड़ी समस्या है और वो लॉ एंड ऑर्डर के नाम पे, कानून व्यवस्था के नाम पर बीजेपी को वोट करेंगे, क्योंकि बीजेपी के रेजिम में लॉ एंड ऑर्डर बेहतर हुआ है पिछले सरकार के मुकाबले, यानी कि अखिलेश के मुकाबले। तो एक तरह से ये बात भी कहीं ना कहीं ओबीसी जातियों की जो गोलबंदी है वो बीजेपी के पक्ष में दिखती है, कम से कम वेस्टर्न UP में। एक और सीट जैसे कि सहारनपुर रूरल सीट, सहारनपुर ग्रामीण सीट, जो सहारनपुर ग्रामीण सीट है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सीट है, क्योंकि इस सीट से मायावती दो बार चुनकर मुख्यमंत्री बनी और इस सीट पर जब मायावती मुख्यमंत्री पद से हटी 2007 में, जब उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा, तो उन्होंने अपने एक कॉन्फिडेंट जो जगपाल हैं उनको उस सीट पे वो सीट ऑफर कर दी। तो आप समझ सकते हैं कि मायावती के कितने वो क्लोज रहे होंगे। जगपाल उसके बाद बीएसपी के टिकट पर जीतते रहे, 2007 में जीते, 2012 में जीते। बीजेपी ने अब उनको, उनके ऊपर डोरे डालने काफ़ी दिनों से बीजेपी ट्राई कर रही थी, अब वो बीजेपी में है। अब वो जो जगपाल है, अब उस सीट पर जाटव जो कम्युनिटी है वो काफ़ी साइजेबल संख्या में है, नब्बे हज़ार के तकरीबन जाटव जाति है, जो वैसे तो सहारनपुर जो रूरल सीट है उस पर वो बीजेपी बीएसपी को वोट करेगा, लेकिन उसमें एक बड़ा जो चंक है दलित सेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए वोट करेगा। और उस सीट पे भी उसी तरह से सैनी, आ, इसके अलावा कश्यप, इस तरह की जो जातियां हैं जो ओबीसी के अंदर हैं, वो सब एक तरह से दलितों के साथ में मिलकर वो बीजेपी के पक्ष में वोट करना चाहती है, क्योंकि उनकी सबसे बड़ी समस्या है कि कानून व्यवस्था की स्थिति बेहतर हो गई है और उन इलाकों में वेस्टर्न UP में खास करके कानून व्यवस्था एक बड़ा मुद्दा है। अब कानून व्यवस्था एक बड़ा मुद्दा है, बीजेपी ने उसे बनाया है या फिर जो लोग हैं वहाँ पे वो सचमुच कहते हैं कि अखिलेश के रिजीम में कानून व्यवस्था की स्थिति खराब थी, मायावती के रिजीम में कानून व्यवस्था बहुत अच्छी थी और योगी के रिजीम में भी कानून व्यवस्था की स्थिति अच्छी है। तो अब अगर ये सवाल है कि आप अगर सहारनपुर, मुरादाबाद, आगरा, अलीगढ़ से लेते हुए शामली, बागपत, इन सारे इलाकों में हर गांव में हर पर्टिकुलर कंस्टिट्यूएंसी में जो नॉन डोमिनेंट ओबीसी जातियां हैं उनकी एक अच्छी संख्या है, यानी कि वो पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार उनकी पॉपुलेशन है हर असेंबली कंस्टिट्यूएंसी पे। और वो तबका अगर बीजेपी के पक्ष में यूनाइट होता है, पोलराइज होता है, तो बीजेपी को इस इलाके में अपनी जो सीटों की संख्या है उसको बरकरार रखने में मदद मिलेगी। यानी कि समाजवादी पार्टी की जो पूरी कोशिश है, अखिलेश की जो पूरी कोशिश है कि वो नॉन डोमिनेंट ओबीसी जातियों को इकट्ठा करे और जिस तरह से उन्होंने रेनबो कोलिशन तैयार किया है, महान दल के साथ से लेकर उन्होंने कई सारे अलायंसेस किए हैं, जिसमें कि अपना दल, महान दल, इसके अलावा छोटी-छोटी पार्टियों के साथ उन्होंने अलायंस बनाए हैं, तो उससे उनकी यही कोशिश है कि वो कहीं ना कहीं ओबीसी जातियों में क्रैक पैदा कर सके, उसका वोट हासिल करे। लेकिन वेस्टर्न UP में ये कोई बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट यानी कि ज़मीन पे नहीं दिखता। गुर्जर समुदाय में थोड़ी बहुत नाराज़गी है, जिस तरह से मिहिर भोज के इशू को हैंडल किया गया बीजेपी की तरफ से, उसको लेकर थोड़ी नाराज़गी है। और जिस तरह से वो एक अपनी डिमांड भी कर रहे हैं कि उन्हें शामिल किया जाए दलितों में, वैसे ही कश्यप जो हैं वो भी डिमांड कर रहे हैं काफ़ी दिनों से कि उन्हें दलित कम्युनिटी में शामिल किया जाए। तो इस तरह की कई सारी इंसिडेंट्स हैं जिसके कारण थोड़ा बहुत वोट अखिलेश यादव या समाजवादी पार्टी के पक्ष में भी पोलराइज होगा, वोट मिलेंगे। लेकिन जो कहानी है वो कहानी वेस्टर्न UP में ओबीसी जातियों के पोलराइजेशन के इंटैक्ट होने से है और वो अगर इंटैक्ट रहा तो बीजेपी अपने नंबर्स को वहां पे बचा सकती है। शंकर अनिमेश, ThePrint. लेकिन आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन लगातार हमें भेजते रहें।